कब से शुरू करना चाहिए बुध्वार का व्रत? जाने क्या है इसके नियम और लाब? अगर आप भी बुध्वार का व्रत शुरू करने जा रही हैं, तो इसके पहले जाने इसका नियम और लाब. बुध्ार का दिन भगवान गणेश और बुध्ग्रा को समर्पित किया गया है. इस दिन विधिवत पूजा अर्चना के साथ ही व्रत करने से गणपती बबपा के साथ साथ बुध्ग्रा दोश से भी मुक्ती मिलती है. ऐसे में अगर बुध्वार का वृत रखने जा रहे हैं, तो इसके पहले आप पूजा नियम और विधी के साथ लाप के बारे में जान ले बुध्वार वृत में इन नियमों का करे पालन कई लोग भगवान, गणेश और बुध्देव दोनों को प्रसन्न करना चाहते हैं, तो ऐसे में आप बुध्वार का वृत कर सकते हैं, लेकिन इस वृत के लिए आपको कुछ नियमों का पालन करने होगा अक्सर लोग वृत में सेंधा नमक का सेवन करते हैं, लेकिन बुध्वार के वृत में किसी भी तरह का नमक खाने से परहेश करना चाहिए बुध्वार के दिन गणेश जी को घी और गुड का भोग लगाएं, और इस भोग को गाय को खिलाएं अगर आप बुध्वार का वृत रख रहे हैं, तो पूजा में इसकी कथा जरूर पने और आरती भी करें मान्यता है कि बुध्वार के वृत में हरे रंग के वस्त्र पहनना शुब होता है बुध्वार का वृत करने से क्या लाब होता है? धार्मिक मान्यता के मुताबिक बुध्वार का वुरत करने से जातक के जीवन में सुख, शान्ती और यश बना रहता है मान्यता यह भी है कि इस वुरत को करने से आपके अन्न के भंडार कभी खाली नहीं होते है बुध्वार के दिन गणेश भगवान की पूजा करने से जीवन के सभी संकट दूर होते हैं माना जाता है कि बुध्वार के दिन बुध्ग्रा की पूजा करने से कुंडली में बुध्ग्रा की उपस्तिती शुप जगा पर होती है इसके अलावा अगर आपका कमाया हुआ धन व्यर्थ जा रहा है तो बुधवार का व्रद करें इससे आपके धन में बचत होगी और आर्थिक तंगी का सामना नहीं करना पड़ेगा पौराणिक एवं प्रचलित श्री गणेश कथा के अनुसार एक बार देवता कई विपदाओं में घिरे थे कब वह मदद मामने भगवान शिव के पास आए उस समय शिव के साथ कार्थिके तथा गणेश जी भी बैठे थे देवताओं की बात सुनकर शिव जी ने कार्थिके व गणेश जी से पूछा कि तुम मेंसे कौन देवताओं के कष्टों का निवारन कर सकता है तब कार्थिके व गणेश जी दोनों ने ही स्वयम को इस कार्य के लिए सक्षम बताया इस पर भगवान शिव ने दोनों की परीक्षा लेते हुए कहा कि तुम दोनों में से जो सबसे पहले प्रित्वी की परिक्रमा करके आएगा वही देवताओं की मदद करने जाएगा भगवान शिव के मुख से यह वचन सुनते ही कार्ति के अपने वाहन मोर पर बैठ कर प्रित्वी की परिक्रमा के लिए निकल गए परन्तु गणेश जी सोच में पढ़ गए कि वह चुहे की उपर चड़कर सारी प्रित्वी की परिक्रमा करेंगे तो इस कार्य में उन्हें बहुत समय लग जाएगा तभी उन्हें एक उपाय सूझा गणेश अपने स्थान से उठेन और अपने मातापिता की साथ बार परिक्रमा करके वापस बैठ गए परिक्रमा करके लोटने पर कार्ति के स्वयं को विजेता बताने लगे तब शिव जी ने श्री गणेश से प्रित्वी की परिक्रमा ना करने का कारण पूछा तब गणेश ने कहा मातापिता के चरणों में ही समस्त लोग हैं यह सुनकर भगवान शिव ने गणेश जी को देवताओं के संकट दूर करने की आग्या दी इस प्रकार भगवान शिव ने गणेश जी को आशिरवात दिया कि चतुर्थी के दिन जो तुम्हारा पूजन करेगा और रात्री में चंद्रमा को अर्ग्य देगा उसके तीनों ताप यानि दैविक ताप तथा भवतिक ताप दूर होंगे इस व्रत को करने से व्रधारी के सभी तरह के दुख दूर होंगे और उसे जीवन के भौतिक सुखों की प्राप्ती होगी चारों तरफ से मनुष्य की सुक्स्मृद्धी बढ़ेगी पुत्र पौत्रादी धनैश्वर्य की कमी नहीं रहेगी गणेश चतुर्थी व्रत की दूसरी कथा एक समय की बात है कि विष्णो भगवान का विवाह लक्ष्मी जी के साथ निश्चित हो गया विवाह की तैयारी होने लगी सभी देवताओं को निमंतरन भेजे गए परंदू गणेश जी को निमंतरन नहीं दिया कारण जो भी रहा हो अब भगवान विष्णो की बाराद जाने का समय आ गया सभी देवता अपनी पत्नियों के साथ विवाह समारों में आए उन सबने देखा कि गणेश जी कहीं दिखाई नहीं दे रही है तब वे आपस में चर्चा करने लगे कि क्या गणेश जी को नहीं नियोता है या स्वयं गणेश जी ही नहीं आए है सभी को इस बात पर आश्चर्य होने लगा तभी सबने विचार किया कि विष्णो भगवान से ही इसका कारण पूछा जाए विष्णो भगवान से पूछने पर उन्होंने कहा कि हमने गणेश जी के पिता भोलेनात महादेव को नियोता भीजा है यदि गणेश जी अपने पिता के साथ आना चाहते तो आ जाते अलग से नियोता देने की कोई आवशक्ता भी नहीं थी दूसरी बात यहाँ है कि उनको सवामन मूंग, सवामन चावल, सवामन घी और सवामन लड़ू का भोजन दिन भर में चाहिए यदि गणेश जी नहीं आएंगे तो कोई बात नहीं दूसरे के घर जाकर इतना सारा खाना पीना अच्छा भी नहीं लगता इतनी वारता कर ही रहे थे कि किसी एक ने सुझाव दिया यदि गणेश जी आभी जाएं तो उनको द्वारपाल बनाकर बैठा देंगे कि आप घर की याद रखना आप तो चुहे पर बैठकर धीरे धीरे चलोगे तो बारात से बहुत पीछे रह जाओगे यह सुझाव भी सबको पसंद आ गया तो विश्णो भगवान ने भी अपनी सहमती दे दी होना क्या था कि इतने में गणेश जी वहां आप पहुँचे और उन्हें समझा बुझा कर घर की रखवाली करने बैठा दिया बारात चल दी तब नारत जी ने देखा कि गणेश जी तो दर्वाजे पर ही बैठे हुए हैं तो वे गणेश जी के पास गए और रुखने का कारण पूछा गणेश जी कहने लगे कि विश्णो भगवान ने मेरा बहुत अपमान किया है नारत जी ने कहा कि आप अपनी मूशक सेना को आगे भेज दे तो वहा रास्ता खोद देगी जिससे उनके वाहन धर्ती में धंस जाएंगे तब आपको सम्मान पूर्वब बुलाना पड़ेगा अब तो गड़ेश जी ने अपनी मूशक सेना जल्दी से आगे भेज दी और सेना ने जमीन पोली कर दी जब बारात वहां से निकली तो रथों के पहिये धर्ती में धंस गए लाख कोशिश करें परंतु पहिये नहीं निकले सभी ने अपने अपने उपाय किये परंतु पहिये तो नहीं निकले बलकि जगजगा से तूट गए किसी की समझ में नहीं आ रहा था कि अब क्या किया जाए तब तो नारत जी ने कहा आप लोगों ने गड़ेश जी का अपमान करके अच्छा नहीं किया यदि उन्हें मना कर लाया जाए तो आपका कार्य सिद्ध हो सकता है और यह संकर टल सकता है शंकर भगवान ने अपने दूत नंदी को भेजा और वे गड़ेश जी को लेकर आए गड़ेश जी का आदर सम्मान के साथ पूजन किया तब कहीं रत के पहिये निकले अब रत के पहिये निकल को गए परंदू वे तूट फूट गए तो उन्हें सुधारे कौन? पास के खेट में खाती काम कर रहा था उसे बुलाया गया खाती अपना कार्य करने के पहले श्री गणेशाय नमह कहकर गणेश जी की वंदना मन ही मन करने लगा देखते ही देखते खाती ने सभी पहियों को ठीक कर दिया तब खाती कहने लगा कि है देवताओं आपने सर्व प्रथम गणेश जी को नहीं मनाया होगा और नहीं उनकी पूजन की होगी इसलिए तो आपके साथ यह संकट आया है हम तो मूरक अज्ञानी हैं फिर भी पहले गणेश जी को पूजते हैं उनका ध्यान करते हैं आप लोग तो देवताओं हैं फिर भी आप गणेश जी को कैसे भूल गए अब आप लोग भगवान श्री गणेश जी की जय बोल कर जाएं तो आपके सब काम बन जाएंगे और कोई संकट भी नहीं आएगा ऐसा कहते हुए बारात वहां से चल्दी और विश्णो भगवान का लक्ष्मी जी के साथ विवा संपन्न करा के सभी सकुषल घर लोटाएं हे गणेश जी महाराज आपने विश्णो को जैसो कारज सारियो ऐसो कारज सब को सिद्ध कर जो बोलो गजानन भगवान की जय